हेलो, आज की इस वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम क्लास ट्वेल्थ आपके हिंदी विषय के अंदर पारिभाषिक शब्दावली टॉपिक है उसके बारे में बात करने वाले हैं। ये आपका लगभग दो नंबर का आता है और जिसके अंदर आपको कुछ ज़्यादा पढ़ना भी नहीं पड़ता। अगर आपको बिल भी बिल्कुल भी इंग्लिश नहीं आती और फिर भी आप इसके अंदर फुल नंबर लाना चाहते हैं इस टॉपिक के अंदर, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आपको ज़्यादातर स्टूडेंट क्या सोचते हैं कि इस टॉपिक से आपको कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। इस टॉपिक के अंदर वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके सिलेबस से रिलेटेड हो। यानी कि पिछली बार की बात करें तो आपको पिछली बार का पेपर मैं बता देता हूँ किस प्रकार से यहाँ पर पूछा गया था। पिछली बार नहीं, ये 2022 का पेपर है, इसके अंदर किस प्रकार से पूछा गया था मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, इसके अंदर यहाँ पर पूछा गया था कि निम्न परिभाषी पारिभाषिक शब्दों का अर्थ लिखिए। यहाँ पर नोटिस यहाँ पर और पूछा गया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका आंसर आपको लिखना था, इतना ही पूछा गया था। और इससे जस्ट नीचे यहाँ पर पूछा गया था शब्दकोश क्या है, क्या होता है, तो इसका अर्थ आप इंग्लिश में दे सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर इंग्लिश की यहाँ पर हिंदी पूछी है और यहाँ पर यहाँ पर हिंदी का इंग्लिश पूछा है। इस प्रकार से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसी प्रकार से आपको इनका आंसर देना होता है। अब बात कर लेते हैं किस प्रकार से यहाँ पर किस प्रकार के यहाँ पर वर्ड आते हैं जो आपकी परीक्षा में पूछा जाते हैं। तो आपको बता दूं, जो यहाँ पर वर्ड पूछे गए थे ये आपके सिलेबस से रिलेटेड थे, यानी कि नोटिस, जो आपके नोटिस लगता है उस प्रकार से, और ये भी शब्द परिपत्र होता है उसी प्रकार से इसको भी लिया गया है। इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं कि जो पेपर, जो भी क्वेश्चन आएगा आपके सिलेबस के अंदर, जो आपके सिलेबस के अंदर जो भी वर्ड है उनके अंदर से ही आएगा। इस बात को आप विशेष ध्यान रखें। तो आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पारिभाषिक शब्दावली शब्द लेकर आ चुके हैं, और ये इंपॉर्टेंट शब्द अगर आप तैयार कर लेते हैं तो यकीन मानिए कि आपके इस टॉपिक के अंदर से सभी क्वेश्चन बिल्कुल सही होने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलो शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ इम्पोर्टेंट जो भी शब्द हैं उनके यहाँ पर स्टार का चिन्ह लगा दिया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द होने वाले हैं। तो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट, जिसका अर्थ होता है पावती, यानी कि मान्यता देने की क्रिया। इसको मान्यता देने की क्रिया को एक्नॉलेजमेंट भी कहते हैं। आपका दूसरा शब्द है पार्लियामेंट, पार्लियामेंट्री, यानी कि संसदीय, यानी कि संसद को पार्लियामेंट और पार्लियामेंट्री को संसदीय कहते हैं। आपको ये ध्यान रखना चाहिए। और यहाँ पर थर्ड है यूनिक, जो आपको अद्वितीय और अनोखा इस शब्द का अर्थ है।
और यहाँ पर है सेंसस, जो आपकी जनगणना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपको ये शब्द आपको रट लेना है। ऐसे शब्द जो आपके सिलेबस से रिलेटेड होते हैं, यानी कि जो डेली जीवन में यूज आते हैं और सिलेबस से रिलेटेड होते हैं, वही शब्द आपके इसके अंदर पूछे जाते हैं। आपको ये ध्यान बिल्कुल रखना चाहिए। आपका पांचवा शब्द है एम्प्लॉयर, नियोक्ता। आपको मैं मेन मेन चीज़ मेन मेन बता देता हूँ और जो भी शब्द हैं उनको आप खुद पढ़ लीजिए। आपको ये दिखाई, जो भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है उसको आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर स्टार लगा हुआ है, जो जो बता देता हूँ। तो ग्रांट यानी हो जाता है अनुदान, जो भी आपको अनुदान दिया जाता है सरकार के द्वारा, किसी के द्वारा भी, उसको यहाँ पर ग्रांट कहा जाता है। अब ये आता है मिनट्स, जो उसको कार्यवर्त या विवरण भी कहते हैं। अब आता है पेटिशन, जिसको याचिका भी कहते हैं। अब आता है मैनिफेस्टो, जिसको घोषणा पत्र कहते हैं। इसी प्रकार से आप सभी शब्दों का देख सकते हैं। इनवॉइस यानी चालान होता है। एजेंडा जिसको कार्यसूची भी कहा जाता है। इसी प्रकार से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, जो भी स्टार लगा हुआ है वह काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसी प्रकार से कॉन्टेक्स्ट, जो प्रसंग या संदर्भ को कॉन्टेक्स्ट कहा जाता है। इसी प्रकार से गैजेटेड यानी राजपत्र, और इसी प्रकार से आपको आगे देख सकते हैं कि मेमो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस, इस शब्द को आप बिल्कुल रट लीजिए, जिसका अर्थ होता है ज्ञापन, क्योंकि ये चीज़ आपके सिलेबस के अंदर भी है और ये इसका अर्थ आपको पूछा भी जा सकता है। आपको ये विशेष ध्यान रखना चाहिए। और इसी प्रकार से आपको आगे देख सकते हैं कि प्रावधान, जो आपका प्रोविजन है, इसका होता है अर्थ होता है प्रावधान। अब कोरम का अर्थ होता है गणपूर्ति, बैठक में न्यूनतम सदस्य, यानी कि कोई भी बैठक है जिसके अंदर निर्णय लिया जा सकता है वह न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए, उसको यहाँ पर कोरम यानी गणपूर्ति कहा जाता है। इसी प्रकार से आपकी टर्मिनोलॉजी, शब्दावली, इस टॉपिक का नाम ही यही है, तो आप इसको विशेष ध्यान रखिए। और आपका आता है जोनल, आंचलिक या रीजनल, इसको भी रीजनल भी कहा जाता है, यानी पर्टिकुलर एरिया जिसको जोनल भी कहा जाता है। आपने नाम सुना होगा कि जोन, ये जोन, ये जोन, तो आपको इसी प्रकार से जोनल शब्द भी दिया गया है। अभी अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये वारंट यानी कि अधिपत्र जो आपके सिलेबस के अंदर भी है और इसको यहाँ पर इंग्लिश के अंदर भी पूछा जा सकता है। इसी प्रकार से आपके अलग-अलग शब्द दिए गए हैं, तो आपको मेन मेन शब्द बता देता हूँ। यहाँ पर इस शब्द को भी आप बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर रट लीजिए। और यहाँ पर आ जाता है सेक्शन, तो ये चीज़ ये, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये आपकी जो विज्ञप्ति टॉपिक है, विज्ञप्ति आपका टॉपिक है, उसके अंदर ये चीज़ काफ़ी काम आती है कि ये विज्ञप्ति द्वारा जो भी जारी करता है तो वह सैंक्शन हुआ या नहीं हुआ, यानी कि स्वीकृति हुई या मजदूरी मजदूरी जो आपकी हुई या नहीं हुई, तो इस बात को आप विशेष ध्यान रखिए। और रेवेन्यू जो राजस्व या आय, इसको आय भी कहा जाता है। इसी प्रकार से आपके सभी शब्द हैं। और इंटीग्रेशन यानी एकीकरण, और या फेडरेशन यानी परिसंघ। इसी प्रकार से आपको सभी सभी शब्द यहाँ पर याद कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेन शब्द है, तो इस शब्द ये शब्द आपके 2022 के अंदर भी आया था, 2022 के अंदर आया था। और ये शब्द आपको पता होना चाहिए कि ये शब्द आपके सिलेबस से रिलेटेड ही है। जो शब्द आपके सिलेबस से रिलेटेड होता है वही शब्द आपके यहाँ पर बोर्ड एग्जाम के अंदर आता है। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं एफिडेविट जो आप अब की बार यहाँ पर आ सकता है, क्योंकि ये भी चीज़ आपके सिलेबस से रिलेटेड है। तो यहाँ पर देख सकते हैं शपथ पत्र, ये एफिडेविट यानी होता है। और आप इसके बारे में तो जानते हैं साक्षर लिटरेट यानी साक्षर होता है। अब आगे बात कर लेते हैं कि आगे और यहाँ पर आपके लिए सौ शब्द लेकर आए हैं, तो उनको सभी को देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। और तो यहाँ पर आप सकते थे कि अमेंडमेंट यानी होता है संशोधन, किसी भी चीज़ के अंदर संशोधन करना अमेंडमेंट होता है। अब मैनिपुलेशन होता है, होता है हस्तकौशल। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं सभी चीज़। और यहाँ पर होता है ऑक्शन होता है, ऑक्शन यानी होता है नीलामी। और नोटिफिकेशन, ये ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, या आप इसको देख लीजिए। इसका अर्थ होता है अधिसूचना। आपको इसके अंदर दिक्कत तो कहीं नहीं आएगी, लेकिन आपको दिक्कत आएगी हिंदी लिखने में। यानी कि आप मान लीजिए आपने नोटिफिकेशन आया तो आपको अधिसूचना नहीं लिखकर आप वहाँ पर सूचना लिख देते हैं, तो उसके अंदर देख सकते हैं किस प्रकार से आपको लिखना है। यहाँ पर आपको अधिसूचना ही लिखना है। आपको अगर एक बार पढ़ लेते हैं तो आप इसको अच्छी तरीके से हल कर पाएंगे। तो इसी प्रकार से सभी चीज़ दी गई हैं। और यहाँ पर आता है बिलिंगुअल यानी होता है द्विभाषी, आप इसको भी देख लीजिए। और ऑक्यूपेशन होता है व्यवसाय। और इसी प्रकार से आप अध्यादेश का भी जारी कर सकते, अध्यादेश का यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर हो जाता है कमीशन। ये ये शब्द आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये शब्द आपके आपको इम्पोर्टेंट निशान लगा लेना है, क्योंकि ये शब्द आपको आ सकता है। ये शब्द आपका क्वार्टरी, जिसका अर्थ होता है त्रिमासिक, यानी कि तीन महीने के अंदर। तो इसको आप बिल्कुल रट लीजिए, क्योंकि ये शब्द बिल्कुल दैनिक जीवन में काम आते हैं और आपके सिलेबस से रिलेटेड भी हैं। इसी प्रकार से सभी शब्द दिए गए हैं। और यहाँ पर आता है कॉरपोरेशन, यानी होता है निगम, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आपका पत्राचार है, उसका भी आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से आपका वारंट दोबारा आ चुका है, तो आप इसको भी बिल्कुल देख सकते हैं। ये है वेरिफिकेशन, तो इसका अर्थ होता है सत्यापन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं विड्रॉ यानी कि वापसी या प्रत्याहरण, इसको भी कहते हैं। और यहाँ पर होता है ग्रीवेंस, तो इसका अर्थ होता है शिकायत। और यहाँ पर होता है विटनेस, विटनेस यानी होता है साक्षी। इस शब्द को आप बिल्कुल रट लीजिए। जोनल आंचलित, ये शब्द आपके दो बार आ चुका है, तो ये शब्द आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ पर बिल्कुल सौ शब्द दिए गए हैं और आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर मैं पूरे शब्द दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये शब्द आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यकीन मानिए अगर आपको इस पूरे सौ शब्द बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर पढ़ लेते हैं तो आपके दो या तीन नंबर कहीं भी नहीं जाने वाले।
और ऐसे ही और वीडियो चाहिए तो कमेंट के अंदर बता सकते हैं। धन्यवाद।